तुम सोच के देखो, तुम किसी बहुत अच्छी जगह जाओ, किसी मॉल में जाओ, बहुत बड़े स्टोर पे, तुम अपनी गर्लफ्रेंड के साथ हो, वाइफ के साथ हो, अपनी फैमिली के साथ हो, और तुमने बोला कि जरा वो जूता दिखाना, और वो तुम्हें बोले सर ये जूता थोड़ा एक्सपेंसिव है, तुम्हारा ईगो हट नहीं होगा? एक्सपेंसिव मेरे को बोल, निकाल अब भी निकाल, कितने का है? पंद्रह हजार। पंद्रह हजार तो है नहीं, क्रेडिट कार्ड यूज कर लेता हूँ, स्वाइप करा, जूता ले लिया, भरने की औकात हो या ना हो, अभी उस समय जूता ले लिया। मैं उन लोगों की बहुत इज्जत करता हूँ तो इमोशनली बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि जीवन में इंटेलिजेंट लोग आगे नहीं जाते हैं। जीवन में जो इंसान अपने इमोशंस पे काबू रखता है वो बहुत आगे जाता है। इमोशनली हाइपर इंसान सारे फैसले खुद लेने की कोशिश करता है और एक इमोशनली वीक इंसान के फैसले दुनिया लेती है। जितनी भी तुम्हारी एडटेक कंपनीज हैं जो भी एजुकेशन को प्रमोट कर रही हैं, अगर आप ध्यान से Instagram पे जाकर के देखेंगे तो आपको 40 टू 50% जितनी भी ऐसी Instagram पेजेस होंगे जो ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल करवा रहे हैं बच्चों के लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए, आप देखेंगे उनकी जो एडवर्टाइजमेंट आती है उसके अंदर एक टीचर होती है जिसका बहुत पतला ब्लाउज होता है। मैंने पहले अपनी कई वीडियोस में बताया है कि मैं एक टीचर हूँ। तो मेरे पास एक बच्चा पढ़ रहा था, उसके पेरेंट का मेरे पास कॉल आया कि हमने आपको किसी का नंबर दिया है, वो सीए हैं, उनको अपने बच्चे को आपसे पढ़वाना है क्योंकि हमने फीडबैक दिया है आपका, तो आप एक बार बात कर लेना। उनकी मेरी बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी, तो उन्होंने मुझसे फ़ोन पे बोला कि आप ज़रा ना देख लेना, उस बच्चे के पापा सीए हैं लेकिन वो आपको उतनी फ़ी नहीं देंगे जितनी हम आपको दे रहे हैं, लाइक जितनी आपकी फीस है उतनी वो देंगे नहीं, वो बहुत कंजूस हैं। तो क्या हुआ, एक दो दिन के अंदर उनका फ़ोन आया मेरे पास। मैं जनरली जब किसी पेरेंट से बात करता हूँ तो मैं पहले उनसे नॉर्मली पेरेंटिंग के बारे में बात करता हूँ और थोड़ा सा उनको एजुकेशन के बारे में बताता हूँ, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है ना, टीचर और पेरेंट के बीच में एक वो गैप होता है। अगर टीचर का माइंडसेट बहुत अच्छा है, टीचर बहुत अच्छे से बच्चों को पढ़ा रहा है, टीचर बच्चे की मन की स्थिति को समझते हुए उसको पढ़ाता है, ना कि सिर्फ पढ़ाने के लिए पढ़ाता है, सिर्फ नंबर के लिए पढ़ाता है, तो क्या होता है वहाँ पे पेरेंट का भी इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी होता है। किसी भी बच्चे को मैं पढ़ाता हूँ तो मैं पहले पेरेंट की ट्रेनिंग करता हूँ पहले तो मैं, क्योंकि मैं कितनी भी मेहनत कर लूँ, घर जाकर के बच्चे को माँ बाप के पास रहना है मुझसे ज़्यादा टाइम, तो अगर माँ बाप दिमाग का दही करेंगे बच्चे का तो मेरे लिए तो नुकसान है ना। एज अ टीचर मेरे को तो वो एफर्ट निकल के नहीं आएगा, बच्चा घर में कुछ और ही देख रहा है। दस पंद्रह मिनट मेरी उनसे बात हुई, उसके बाद में फिर मैंने बातों बातों में उनको कहा कि आजकल के पेरेंट्स का एक मेरे को समझ में नहीं आता, बच्चों को एजुकेशन भी बहुत अच्छी देनी है लेकिन फिर पैसे में भी कंजूसी करनी है। अब जैसे आप सीए हो, अब आप मुझे बोलो तेरह सौ कर दो, बारह सौ कर दो, तो ये आपके ऊपर शोभा नहीं देगा। तो मैंने उनसे ये बात सीधा बोल दी। अब उस आदमी ने मुझे एक भी बार ये नहीं बोला कि एक रुपया भी कम कर दो, और अगले ही दिन से उन्होंने अपने बच्चे को मेरे पास भेजना चालू कर दिया, जबकि मुझे पहले से ही फ़ोन आ चुका था कि ये आदमी आपसे पैसे कम करवाएगा, ये बहुत कंजूस है, क्योंकि जब हमने इसको आपकी फ़ीस बताई थी तो इसने मना कर दिया था। ये मेरे खुद के पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं और ये मैं तुमसे शेयर कर रहा हूँ बिकॉज ये पूरी वीडियो की नींव है। अगर ये दो तीन किस्से आप समझ लो, पहले तो सुनो इनको, उसके बाद असली वीडियो स्टार्ट होगी। जैसे कई बार क्या होता है, क्लास के अंदर दो तरह के बच्चे होते हैं। एक होते हैं इमोशनली बहुत ज़्यादा हाइपर होते हैं, है ना, कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, मैं तेरे को बताऊंगा, मैं आग लगा दूंगा, कुछ इस तरह के बच्चे होते हैं, इमोशनली बहुत चार्ज होते हैं।
कुछ बच्चे इमोशनली बहुत वीक होते हैं। दो तीन और एक्सपीरियंसेस शेयर करता हूँ बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट नींव है इस वीडियो की। ये दो तीन किस्से समझो, इसी के बेसिस पे मैं पूरी वीडियो समझाऊंगा, क्योंकि ये मेरे खुद के पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और मायने रखते हैं। क्लास में जब मैं पढ़ाता हूँ तो मैं मेनली दो तरह के बच्चे देखता हूँ, लाइक बीच में और भी होते हैं बट जनरली दो तरह के बच्चे मैं देखता हूँ। कुछ होते हैं जो इमोशनली बहुत हाइपर होते हैं और कुछ होते हैं जो इमोशनली बहुत वीक होते हैं। इमोशनली हाइपर का मतलब मैं आग लगा दूंगा, मैं इस चैप्टर के अंदर तेरी टट्टी निकाल दूंगा, मैं ये करके दिखाऊंगा, आइयो तू अगले टेस्ट में आइयो, मैं तेरे को बताऊंगा, मैं तेरा बाप हूँ, ये वो। कुछ होते हैं इमोशनली वीक जो अपने आप को हमेशा पीछा पीछे देखते हैं, हमेशा अपने आप को एक बिलो एवरेज स्टूडेंट देखते हैं, हमेशा टॉपर को ऊपर रखते हैं और अपने आप को हमेशा नीचे रखते हैं। करना वो भी चाहते हैं ग्रो, वो भी मार्क्स लाना चाहते हैं, वो भी देखना चाहते हैं कि यार पढ़ाई करके कैसा लगता है मार्क्स ला के, पर वो कभी ला नहीं पाते because they feel that they are emotionally weak या फिर दे आर इमोशनली वीक। उनको ये भी नहीं पता कि वो वीक है, but they are emotionally weak. अब मैं क्या करता हूँ क्लास के अंदर, क्योंकि मुझे तो हर बच्चे को देखना है, मेरे लिए तो टीचर के लिए तो हर बच्चा एक, एक समान होता है, तो मुझे पता है कि किस बच्चे से कैसे काम निकलवाना है। अगर कोई इमोशनली हाइपर बच्चा है तो मैं उसका ईगो टच कर देता हूँ। तुम्हारे बस की है नंबर लाना, ये जो चैप्टर मैं करवा रहा हूँ ना क्लास में, अच्छे अच्छे नहीं ला पाए बेटा, और तुम जो क्लास में बहुत उछलते हो ना, तुम्हारे बस की नहीं है इस चैप्टर में नंबर लेके आना। उस बच्चे का क्या होगा, उसको लगेगी यहाँ पे, उसको लग रहा होगा कि सर बेइज्जती कर रहे हैं क्लास में मेरी, सबको लग रहा होगा है, है, है इसकी बेइज्जती हो गई, but they don't know what am I doing with him या हर। तो वो अब घर जाएगा, सर ने ऐसे कैसे बोल दिया, मैं दिखाता हूँ। अब वो क्या करेगा, वो खाना पीना छोड़ देगा, क्योंकि उसके लिए उसका ईगो इंपॉर्टेंट है, राइट। मेरे लिए क्या मेरे, मेरे, मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए बच्चे का रिजल्ट इंपॉर्टेंट है। अब वहीं पे एक और इमोशनली वीक स्टूडेंट है। अब अगर मैं सेम हरकत उसके साथ करूंगा तो वो डिप्रेशन में आ जाएगा। अगर मैंने एक इमोशनली वीक बच्चे को सेम डायलॉग मारा कि तुम्हारे बस की नहीं है, छक्के छूट जाते हैं अच्छे अच्छों के, तुम्हें क्या पता, तुमने आपको, तुम अपने आप को बहुत फन्ने का समझते हो, वो अपने आप को इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा नीचे फील करेगा या करेगी, वो घर जा करके जितना पढ़ना होगा ना वो भी नहीं पढ़ेगा या पढ़ेगी। क्यों? बिकॉज जितना उसके अंदर कॉन्फिडेंस था वो भी मैंने ख़त्म कर दिया क्लास के अंदर बेइज्जती करके, बिकॉज मैंने पहले ही बताया वो इमोशनली वीक है, वो जल्दी से हैंडल नहीं कर सकती या कर सकता चीज़ों को। तो मैं उस बच्चे को कैसे हैंडल करूंगा? बेटा थोड़ा सा अगर आप प्रैक्टिस करोगे ना बहुत अच्छे से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये इतना इजी चैप्टर है ना, इतना इजी चैप्टर, मतलब ये लगा लो कि रिक्शे वाला भी इस चैप्टर को कर ले, अगर मैंने उसको एक हफ्ता पढ़ा दिया तो, इतना इजी चैप्टर है ये। बस तुम्हें करना कुछ नहीं है, तुमको जितने क्वेश्चंस मैं पढ़ा रहा हूँ उनको जा करके डेली प्रैक्टिस करना है, और उन्हीं क्वेश्चंस के बेसिस पे तीन चार क्वेश्चंस मैं और दूंगा, पाँच छः क्वेश्चन, दस क्वेश्चन जितने भी, उनको प्रैक्टिस कर लेना है। मैं तुम्हें लिख करके दे सकता, अगर तुमने इतना काम कर लिया तुम कर जाओगे। इमोशनली वीक बच्चे से अगर काम निकलवाना है तो तरीका है प्यार, तरीका है सिंपैथी। एक और छोटा सा इंसिडेंट शेयर करना चाहता हूँ। मैंने अभी कुछ टाइम पहले अवध ओझा सर का इंटरव्यू देखा। आई होप तुम लोगों को पता होगा अवध ओझा सर कौन है। यूपीएससी के जो बच्चे हैं उनको पढ़ाते हैं, हिस्ट्री पढ़ाते हैं। उन्होंने अपने किसी वीडियो में कहा कि एक बार वो मॉल में जैकेट लेने गए, किसी मॉल में किसी दुकान पे जैकेट लेने गए, किसी स्टोर पे। तो वहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने बोला कि जैकेट दिखाओ।
तो वहाँ पे जो लड़की थी उसने बोला कि सर ये जैकेट थोड़ी सी एक्सपेंसिव है। अब सर ने बोला कि ये ट्रिक होती है, वो जानबूझ के मेरा ईगो हर्ट कर रही थी। तुम सोच के देखो, तुम किसी बहुत अच्छी जगह जाओ, किसी मॉल में जाओ, बहुत बड़े स्टोर पे, तुम अपनी गर्लफ्रेंड के साथ हो, वाइफ के साथ हो, अपनी फैमिली के साथ हो, और तुमने बोला कि ज़रा वो जूता दिखाना, और वो तुम्हें बोले सर ये जूता थोड़ा एक्सपेंसिव है, तुम्हारा ईगो हर्ट नहीं होगा? एक्सपेंसिव मेरे को बोल, निकाल अब भी निकाल, कितने का है? पंद्रह हज़ार। पंद्रह हज़ार तो है नहीं, क्रेडिट कार्ड यूज़ कर लेता हूँ। स्वाइप करा, जूता ले लिया। भरने की औकात हो या ना हो, अभी उस समय जूता ले लिया। एक पूरे दिन में एक नॉर्मल इंसान जितने भी फैसले लेता है, 90% ऑफ द केसेस में वो सारे डिसीजंस EMOTIONS के बेसिस पे होते हैं। कुछ EMOTIONS हैं बेसिक जिसके बेसिस पे आप अपने फैसले लेते हो। या तो आपने कोई फैसला गुस्से में ले लिया, किसी ने आपको कुछ फालतू बोल दिया, आपने गुस्से में फैसला ले लिया और आप पछता रहे हैं। या तो आपने आउट ऑफ लालच कोई फैसला ले लिया, ग्रीड, या तो आपने लस्ट, हवस के चक्कर में कोई फैसला ले लिया। दुखी हैं आप बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ से और आपने दुख में कोई फैसला ले लिया। आप बहुत ज़्यादा खुश हैं और आपने खुशी में कोई ऐसा फैसला ले लिया और आप आगे जा करके उसको भुगत रहे हैं। चिढ़ के मारे आपने कोई फैसला ले लिया, आप बहुत ज़्यादा जेलस है किसी चीज़ को लेकर के, किसी इंसान को लेकर के, और आपने फैसला ले लिया और आप पछता रहे हैं। और डर, डर के चक्कर में आपने कोई फैसला ले लिया। जितने भी EMOTIONS मैंने अभी बताए हैं वो सारे के सारे EMOTIONS के बेसिस पे आपने अपने फैसले लिए। क्यों लिए? आपने अपने फैसले लिए अपने मन को शांत करने के लिए। आपने देखा आपके आसपास किसी के पास में आपसे बहुत महंगा फ़ोन है, आपसे सहन नहीं हो रहा है, आपका मन उथल पुथल है बहुत ज़्यादा, आप पूरे दिन में जहां भी जा रहे हैं उस बंदे का फ़ोन आपके दिमाग में आ रहा है बार बार, क्योंकि उस बान-, उस बंदे के फ़ोन की बातें हर जगह हो रही हैं, पूरे आपके आसपास खानदान में, आपकी फैमिली में, आपके पेरेंट्स बात कर रहे हैं, आपके रिश्तेदार बात कर रहे हैं, उसने इतना महंगा फ़ोन लिया है, उसने 4 लाख का फ़ोन लिया है, उसने 2 लाख का फ़ोन लिया है, उसने लैपटॉप लिया है, उसने घर लिया है, जो भी कुछ सामान है मटीरियल वर्ल्ड में। आप, आप तहल, आप तिलमिला गए, आप एकदम से, आपका दिमाग ख़राब हो गया। अब आप क्या कर रहे हैं, अब आपका मन शांत नहीं है। मन शांत करने के चक्कर में अब आप किसी ना किसी EMOTIONS के चक्कर में आकर के कुछ ऐसा कदम उठा लोगे, उठाओगे क्यों? ताकि वो जो मन हिला हुआ है ना उसको शांत करने के लिए। उसने 2 लाख की गाड़ी लिया, फाइनली मैंने 6 लाख की गाड़ी ले ली, उससे ज़्यादा ले ली। उसने 1 करोड़ का घर लिया, फाइनली मैंने 4 करोड़ का घर ले लिया। उसने 1600 रुपये की चप्पल मंगाई है, फाइनली मैंने 2000 रुपये की चप्पल मंगवा ली, फाइनली फाइनली। वो फाइनली क्या है? आप बस अपने मन को शांत करना चाहते हैं। जितने भी EMOTIONS के बेसिस पे आप फैसले लेते हैं वो सिर्फ इसलिए लेते हैं क्योंकि आप अपने मन को शांत करना चाहते हैं। आपको तृप्ति चाहिए, you want silence here, you want peace, इसीलिए आप EMOTIONS के चक्कर में आकर कोई फैसला ले लेते हैं। अब एक स्टेप और आगे जाते हैं, बहुत डीप होने वाला है तो ध्यान से समझना। इमेजिन करो कि एक लड़की है, उसने किसी ना किसी EMOTIONS के चलते फैसले ले लिया और एक लड़के के साथ रिलेशनशिप में आ गई। साल महीने बाद उसको जाकर के पता चला कि ये लड़का मेरे लिए ठीक नहीं है।
और उसकी दोस्तों ने उसको जाके बताया, या उसने मेरी वीडियो देखी, उस लड़की ने, हम्म, उस लड़की ने मेरी वीडियो देखी और उसको पता चला कि यार मैंने तो इस लड़की के साथ इमोशंस में आकर के डिसीजन ले लिया, मैंने अपनी बाकी सारी और फ्रेंड्स को देखा कि वो भी अपने बॉयफ्रेंड्स के साथ घूमती है रिलेशनशिप में, तो मैं भी जेलस हो गई थी और मैंने भी जेलसी में आकर के कोई लड़का अपना बॉयफ्रेंड बना लिया, रिलेशनशिप में आ गई, लेकिन he is not right for me, ये तो बहुत ही अजीब है, ये तो मेरे लिए परफेक्ट है ही नहीं, अब मैं क्या करूँ। अब वहाँ पे हो गया ब्रेकअप, वहाँ पे रोना धोना सब वो सब हो रहा है जो होता है, वो तीन चार महीने का ड्रामेबाजी सब खत्म हुआ। अब हुआ क्या, क्या कर रही है वो, रिग्रेट कर रही है। जब भी आप इमोशंस के बेसिस पे कोई फैसला लेते हैं तो वो शॉर्ट टर्म के लिए आपको बहुत अच्छा लगता है कि हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, मैं अपने, अ, अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने कॉलेज में you know flaunt कर रही हूँ कि मेरा बॉयफ्रेंड है, उसकी बॉडी है, you know उसके पास थार है, इतने मोटे मोटे टायर जो बाहर निकले हैं चार इंच, है ना, मुझे बहुत मज़ा आ रहा है मुझे शो ऑफ करने में। तो शॉर्ट टर्म के लिए तो उसको बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में उसको रिग्रेट हो रहा है। जब उसको टाइम के बाद पता चला, कुछ वक्त के बाद, कि वो उसके लिए ठीक नहीं था, अब रिग्रेट कर रही है वो। तो इमोशंस के बेसिस पे जब भी आप फैसला लेते हैं तो लॉन्ग टर्म में आप रिग्रेट करते हैं। लेकिन कहानी अभी भी यहाँ खत्म नहीं होती है। ये है अब असली पॉइंट, इसको समझो आप। उस लड़की ने रिग्रेट किया, वो घर में अकेली बैठी है, उसका ब्रेकअप हो चुका है, she is regretting now कि मैंने ये क्या किया। या तो उसको बहुत गुस्सा आएगा कि ये मैंने क्या किया अपने फैसले के ऊपर, या तो उसको बहुत ज़्यादा दुख होगा और वो रोएगी कि ये मैंने क्या किया, यही होगा। इन दोनों केसेस में वो क्या करेगी, अगेन वो इमोशंस के बेसिस पे कोई दूसरा फैसला ले लेगी, क्योंकि वो अभी भी चार्ज्ड अप है इमोशनली, या तो गुस्से में या तो दुख में। फिर दोबारा कोई फैसला ले लेगी, अब मैं पटाऊंगी कोई तगड़ा बंदा, अब आए, अब मैं दिखाती हूँ। इमोशंस के बेसिस पे आ गई वो, किसी ना किसी तरीके से वो पागल हो गई है, या तो वो बहुत ज्यादा दुखी है, अब मैं कभी किसी लड़की से प्यार नहीं करूंगी, अब मैं कभी रिलेशनशिप में नहीं आऊंगी, सिंगल रहूंगी, मैं अपने करियर पे ध्यान दूंगी। दुख में आकर के भी फैसला गलत ले रही है और गुस्से में आकर के भी फैसला गलत ले रही है। अगेन लूप क्रिएट हो गया इमोशंस के बेसिस पे, फिर दोबारा डिसीजन। अपने पुराने डिसीजन से उसको पीस नहीं मिला तो अब वो गुस्से में आकर के फिर दोबारा कोई फैसला लेना चाहती है, दुख में आकर के फिर दोबारा कोई फैसला लेना चाहती है, फिर दोबारा वो शांति चाहती है, लेकिन फिर दोबारा उसको शांति नहीं मिलेगी क्योंकि फैसला लिया जा रहा है ऑन द बेसिस ऑफ। तो यहां पे एक लूप क्रिएट हो गया है। डिसीजन लिया इमोशंस के बेसिस पे, रिग्रेट हो रहा है, उस रिग्रेट में या तो गुस्सा हो रहा है या तो दुखी हो रहा है इंसान, फिर दोबारा उस गुस्से में या दुख में फिर कोई फैसला ऐसा ले रहा है जो फिर दोबारा उसको रिग्रेट की तरफ लेके जाएगा। और ये एक नेवर एंडिंग साइकिल है जो कभी खत्म नहीं होगी। Hats off. Now what kind of people are vulnerable to these things? ये जो रिग्रेट होता है, पछतावा होता है, ये सब किन लोगों को सबसे ज्यादा होता है, कौन लोग सबसे ज्यादा वल्नरेबल हैं? दो तरीके के लोग, एक्चुअली तीन, लेकिन तीसरा इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं पहले दो की बात करता हूँ, फिर तीसरे पे आऊंगा। पहले वो लोग जो इमोशनली बहुत ज्यादा हाइपर होते हैं। कहानी याद आ रही है क्लास की, इमोशनली हाइपर और इमोशनली वीक। इमोशनली हाइपर जो बहुत ज्यादा लोग होते हैं वो बहुत ज्यादा पछताते हैं। इसका एग्जाम्पल मैं अपने कॉलेज से निकालता हूँ।
एक लड़का था, मैं उसका नाम नहीं लूँगा, क्या पता वो मेरा दोस्त मेरी वीडियोस देखता हो तो उसको कहीं बुरा ना लग जाए, लगता है तो लगता रहे, अपनी ऐसी तैसी कराए, लेकिन स्टिल नाम नहीं लेना चाहिए, कोई बात नहीं, बुरा लग जाएगा उसको। तो बस एग्जाम्पल देख के उसको पता चल जाएगा कि मेरी बात कर रहा है, अगर वो मेरी वीडियो देखता है तो। तो उसके साथ क्या प्रॉब्लम है ना, उसको कभी भी कुछ भी आप चैलेंज कर दो ना, तिल मिला जाएगा वो। जैसे हम कभी पूल खेलने जा रहे हैं, स्नूकर खेलने जा रहे हैं, अबे तेरे बस की नहीं है ये बॉल डालना, तो पागल हो जाएगा, हैं मैं डालूंगा, मुझे दे, मुझे दे, मैं डालूंगा। अगर मान लो हम, मेरा कॉलेज सोनीपत में था, तो सोनीपत से दिल्ली आने में कम से कम नहीं तो अगर ट्रैफिक नहीं है तो आधा घंटा, ट्रैफिक है तो फोर्टी फाइव टू एक घंटा लग जाता था, forty five minutes to one hour. तो अगर मान लो दो तीन लोग जा रहे हैं, एक और फ्रेंड की गाड़ी है और मैं जिस गाड़ी में बैठा हूँ मेरा वो दोस्त जो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो गाड़ी चला रहा है, अबे तुझसे तेज़ गाड़ी चला रहा है, कितनी बढ़िया चढ़ी, अबे मैं दिखाता हूँ तेरे को, लगाया गया मारा एकदम गाड़ी। इस चक्कर में क्या हुआ है, बहुत बार उसने एक्सीडेंट किया है। एक और, एक और बहुत बेहतरीन, एक और बहुत ही बेहतरीन किस्सा जो मुझे याद आया है वो बताता हूँ मैं। एक बार क्या हुआ था, क्लास में हम लोग बैठे हुए थे, हमारे टीचर, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, श्रीवास्तव सर, इलेक्ट्रॉनिक्स के महानायक, तो उन्होंने एक न्यूमेरिकल दिया, इसको सॉल्व करो। तो वो क्लास में सबसे आगे बैठा था, no doubt he was intelligent, no doubt about it he was intelligent, लेकिन इमोशनली मैं उन लोगों की बहुत इज्जत करता हूँ, तो इमोशनली बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि जीवन में इंटेलिजेंट लोग आगे नहीं जाते हैं, जीवन में जो इंसान अपने इमोशंस पे काबू रखता है वो बहुत आगे जाता है। सर ने बोला सॉल्व करो, सॉल्व करने लगे सब। अब वो जो बंदा है उसका नाम रख देते हैं रमेश, ठीक है ना, मैं ओरिजिनल नाम यूज़ नहीं कर रहा। रमेश जो बंदा है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो भी न्यूमेरिकल सॉल्व करने लगा। उसके साथ एक और लड़का बैठा था हिमांशु आहूजा, वो हमारी क्लास का सीआर था, क्लास रिप्रेजेंटेटिव। रमेश को लगा कि हिमांशु आहूजा मुझसे पहले सॉल्व कर लेगा, जेलेसी देखा, मतलब भाई तुम इमेजिन करोगे, सर खड़े हैं, वो न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहा है, वो भी कर रहा है, दोनों न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं। रमेश को लगा कि हिमांशु मुझसे पहले न्यूमेरिकल सॉल्व ना करके दिखा दे, क्योंकि मुझे पहले दिखाना है, क्योंकि मुझे अपना नाम बनाना है, क्योंकि मुझे दिखाना है कि मैं कितना इंटेलिजेंट हूँ। लिटरली पूरी क्लास में उसने हिमांशु का रजिस्टर खींच लिया भाई, बंद कर दिया उसका रजिस्टर, खींच के बंद ही कर दिया। लाइक तुम समझ पा रहे हो किस लेवल के इमोशंस हैं भाई उस बंदे के ऊपर हावी, और वो खुद अपना न्यूमेरिकल कर रहा है, इमोशनली बहुत ज़्यादा चार्ज्ड अप है। इससे हुआ क्या, मे बी उसको लगा हो कि मेरी इमेज तो बन जाएगी, मैंने न्यूमेरिकल सॉल्व कर, पर्सनैलिटी में उसकी बहुत कमी आ गई है। पूरी क्लास को पता लग गया था कि पर्सनैलिटी इसकी कैसी है, ये अपने आगे किसी को जाने ही नहीं दे सकता, और अगर किसी को जाने देगा भी तो कहीं ना कहीं इसका नाम आना चाहिए कि रमेश की वजह से ये बंदा आगे बढ़ा है, रमेश का नाम कहीं ना कहीं आना चाहिए। इसको हमेशा सारे फैसले खुद लेने हैं, मैं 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 करूंगा, मैं गाड़ी चलाऊंगा, मैं न्यूमेरिकल सॉल्व करूंगा, मैं ये करूंगा, मैं। इमोशनली हाइपर बंदा हर चीज़ खुद करना चाहता है, वो मैं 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 लगा रहता है। अब बारी आती है, अब बारी आती है जो इमोशनली वीक है। इमोशनली वीक क्या एग्जाम्पल देखते हैं। एक लड़की है, इमोशनली वीक है, एक लड़के से प्यार करती है, पाँच छः साल दस साल से रिलेशन में है, शादी की टाइम आता, शादी का टाइम आता है, अपने पापा से बात करती है। उसके पापा उसको बहुत समझाते हैं, या कास्ट वास्ट के चक्कर में बकचोदी जो हमारे भारत में चलती है वही सब। उसके बाद में उसके पापा को लगता है कि यार ये ऐसे तो मानेगी नहीं, इसको इमोशनली पागल करो। हमने बचपन से तुझे पाला, मैं तेरे लिए डॉल का सेट लाता था, मैं तुझे बरसात में छोड़ के आता था स्कूल, तेरे लिए क्या नहीं किया बेटा, बहुत पापड़ बेले, बहुत झेला, तू हो नहीं रही थी, तू हो नहीं रही थी, तेरी माँ और मैंने मन्नत मांगी जाके, तब तू ही है बेटा। आज के ज़माने में कोई लड़की मांगता नहीं है, हमने मांगी, मुझे चाहिए थी, तब तू ही जाके। और तू आज अपने बाप की बात नहीं मानेगी, एक छोटी सी बात, सिर्फ कि मेरे पसंद के लड़के से शादी कर ले बेटा। इमोशनली वीक लड़की है, बातों में आ गई, अपना पूरा जीवन बर्बाद कर दिया। जिस लड़के के साथ वो रिलेशनशिप में थी, एज्यूम कर लेते हैं कि वो लड़का बहुत अच्छा है, वो रिलेशनशिप के लायक था, वो उस लड़की के लायक था, वो उसको अच्छे से संभालता, सब कुछ बढ़िया जाता। लेकिन इस लड़की ने क्या किया, अपने इमोशंस के चक्कर में आकर के खुद का जीवन भी बर्बाद कर दिया और उस लड़के का भी कर दिया। मेरे पापा, मेरे पापा ने मेरे लिए बहुत सेक्रीफाइस किया है, I can't let him down, मैं उनकी नज़रों में नहीं गिर सकती, मैं तुम्हारे साथ आगे रिश्ता नहीं रख सकती, प्लीज़ बाय, आज के बाद मुझे कभी कॉल मत करना। अपना जीवन भी बर्बाद कर दिया क्योंकि इमोशनली वीक है, अपने लिए स्टैंड नहीं ले पाई, और उस लड़के का भी जीवन बर्बाद कर दिया। वो दस साल से अपनी ऐसी तैसी करवा रहा था क्या, उसका तो हो गया ना काम। इमोशनली हाइपर जो बंदा होता है ना, सारे फैसले खुद लेता है, मैं लूंगा, मैं, मैं करूंगा, मैं अपनी बेटी की शादी करूंगा, मैं घर में कौन सा पेड़ लगाना चाहता हूं मैं लगाऊंगा, मैं करूंगा सब कुछ। इमोशनली हाइपर बंदे की ये पहचान होती है, वो हर चीज़ खुद करना चाहता है, किसी को करने नहीं देगा। इमोशनली वीक इंसान कौन होता है? जिसके फैसले दुनिया लेती है। इमोशनली हाइपर इंसान सारे फैसले खुद लेने की कोशिश करता है और एक इमोशनली वीक इंसान के फैसले दुनिया लेती है। एक तीसरी कैटेगरी भी होती है जो मैं कंसिडर नहीं करना चाह रहा था इस वीडियो के लिए, लेकिन स्टिल मैं उसको कर देता हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है, क्योंकि नहीं तो फिर वो एक डिबेट का टॉपिक है। जो इंसान ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होता ना, वो इमोशंस के बेसिस पे काम करता है। एक बेसिक लेवल ऑफ एजुकेशन होना चाहिए। मान लो मैं स्कूल के अंदर हूँ, कॉलेज के अंदर हूँ, मैंने कोई सर्टिफिकेट मुझे मिला किसी कंपटीशन में, मैंने अपने घर वालों को आके दिखाया, मान लो मैंने अपने पापा को सर्टिफिकेट है, पापा देखो मुझे सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट, मेरे पापा मान लो पढ़े लिखे नहीं है, सर्टिफिकेट मिला है मेरे बेटे को, सर्टिफिकेट मिला है भाई साहब, मेरे बेटे को सर्टिफिकेट मिला है, ओए मेरे बेटे को सर्टिफिकेट मिला है, वो पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट है।
सिर्फ उस प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट करने के लिए आपके बच्चे को सर्टिफिकेट मिला है। आपके बच्चे की कोई रैंक नहीं आई है, आपके बच्चे ने कुछ उखाड़ा नहीं है, सिर्फ सर्टिफिकेट तो हर बच्चे को मिलता है ना, पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट तो हर बच्चे को मिलता है। सौ रुपये रजिस्ट्रेशन का दोगे तो इतना तो देंगे ही वो। इमोशनली हाइपर हो गए, बता दिया सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट, बेटा लैमिनेशन करवा इसको, लैमिनेशन करवा इसको, दीवार पे लगाएंगे। अगर तुम अपने आसपास ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो तुम देखोगे this whole world is using your emotions for its selfish purpose. अगर मैंने भी इस वीडियो के था, और मैं सीधा बात करता हूं, मेरे को कोई फिल्टर विल्टर नहीं लगाना है, अगर मैंने भी इस वीडियो के थंबनेल पे कुछ लिखा है, कोई गाली सेंसर में लिखी है या कुछ ऐसा एक्सप्रेशन बनाया है तुम लोगों को अपने पास बुलाने के लिए, इमोशनली एक्साइट, इमोशनली एक्साइट हुए थे ना इस वीडियो का जब थंबनेल आया था तो इमोशनली एक्साइट हुए थे ना, तो इस वीडियो को थंबनेल को देख करके एक्साइट हुए हो तो मेरा फायदा है ना। पूरी दुनिया तुमको तुम्हारे इमोशंस के बेसिस पे एक्साइट करने की कोशिश कर रही है ताकि तुम उनके कब्जे में आ जाओ और वो अपना फ़ायदा तुमसे निकाल पाएँ। बट मैं तुमसे क्या फ़ायदा निकालूंगा यार, ठीक है, मेरे को तो यूट्यूब पैसे देगा देगा तो। मार्केटिंग कंपनीज जितनी भी हैं, जितने भी आपके पॉलिटिशियंस हैं, सब के सब जिस भी तरह का वो वर्ड्स यूज़ करते हैं, एक नेता जो होता है ना, जब वो अपना भाषण देता है, जिस तरह के शब्द वो यूज़ करता है, कभी अगर कोई अगर पॉलिटिक्स फॉलो करता है, स्पेशली इंडिया की नेशनल पॉलिटिक्स, तो ऑब्जर्व करेगा कि जितने भी नेता हैं वो जो वर्ड्स का यूज़ करते हैं, जो वोकेबलरी यूज़ करते हैं, कौन सी बात किस टोन में बोलनी है और कितनी फ्रीक्वेंटली बोलनी है, कितने एम्पलीट्यूड के साथ बोलनी है, वो सब उनको पता होता है। क्योंकि जनता कैसी है, जनता अनपढ़ है, ऑलमोस्ट जनता अनपढ़ है, दुनिया के बारे में समझ नहीं है। तो हमको कुछ ऐसी चीज़ें बोलनी है वर्ड्स के अंदर ताकि वो इमोशनली एक्साइट हो और हमको वोट मिले। जितनी भी तुम्हारी एडटेक कंपनीज हैं जो भी एजुकेशन को प्रमोट कर रही हैं, जितने भी एजुकेशन के ऑनलाइन कोचिंग क्लासेस खुल रही हैं, अगर आप ध्यान से Instagram पे जाकर के देखेंगे तो आपको 40 टू 50% जितनी भी ऐसी Instagram पेजेस होंगे जो ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल करवा रहे हैं बच्चों के लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए, आप देखेंगे उनकी जो एडवर्टीजमेंट आती है उसके अंदर एक टीचर होती है जिसका बहुत पतला ब्लाउज होता है, जो बहुत मेकअप पोत के आती है, साइड में बैचेस के नाम लिखे होते हैं, कोर्सेज के नाम लिखे होते हैं, और वो ऐसे पलट के यूं कर रही होती है, और एक हाथ में रजिस्टर होता है और एक मार्कर होता है। इमोशनली एक्साइट करने के लिए लस्ट। आजकल तुम देख लो जितने भी तुम्हारे जो ऑनलाइन टीचिंग जो यूट्यूब चैनल है उसके अंदर तुम जान, भाई मैं मान ही नहीं सकता कोई भी आकर के मेरे को बोल दे कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम गलत बोल रहे हो, मैं मान ही नहीं सकता। ये जितनी भी टीचर्स की जो रील्स होती है ना, शॉर्ट रील्स जो वायरल होती हैं, बच्चे कमेंट करते हैं मैम आप मुझसे शादी कर लो, तुमने देखा होगा, तुम्हें नहीं लगता कि क्या वो जानबूझ के ऐसा हो रहा है, जानबूझ के टीचर्स मेकअप करके आ रही हैं, जानबूझ के वो सब चीज़ें कर रही हैं ताकि व्यूज आए। अब तुम बोलोगे नहीं नहीं ऐसा थोड़ी ना है, अबे तुम पागल, यही तो कह रहा हूं मैं, यही तो मैं कह रहा हूं, इमोशंस के बेसिस पे तुमको इतना हाईजैक कर लिया है भैया कि तुमको समझ में ही नहीं आ रहा है कि तुम्हारे साथ हो क्या रहा है। उसके बाद में जो कॉन्डम एड्स आती हैं, अब तुम मुझे एक बात बताओ, कॉन्डम किस चीज के लिए यूज होता है? To avoid pregnancy, right? To avoid sexually transmitted diseases, right? जिस तरीके से सरकार तंबाकू की एड कराती है, सिनेमा देखने जाते हो तो अक्षय कुमार की एड आती है ना, तेरे पास बीस रुपए हैं ये करने के लिए, लेकिन महामारी के वक्त बीवी को बचाने के लिए तेरे पास ये सैनिटरी पैड्स देने के पैसे नहीं है। जब आप इतनी भयंकर इंफॉर्मेशन इस तरीके से दे रहे हैं जनता को अलर्ट करने के लिए कि धूम्रपान सेहत के लिए हानिकारक है, सैनिटरी पैड्स को प्रमोट कर रहे हैं, कॉन्डम की एड्स देखो कैसे हो रही हैं। कॉन्डम की एड्स तो बहुत लस्टफुल होती हैं, ये मेरा दीवा, इस तरह के गाने आते हैं। भाई कॉन्डम एड्स से आप सेक्स को प्रमोट कर रहे हैं, आपको इमोशनली एक्साइट किया जा रहा है। Pleasure, extra pleasure, extra dotted condoms. अबे कॉन्डम जनरली होता किस लिए है? प्रोटेक्शन के लिए होता है, प्रेगनेंसी को अवॉइड करने के लिए होता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस को अवॉइड करने के लिए होता है, हमने किताबों में पढ़ा है। लेकिन एड्स देखो कैसी आती हैं। अगर इमोशनली आपको एक्साइट ना करना होता, <clears throat> कॉन्डम्स कैसे बिकेंगे? अगर वो आपको कॉन्डम कंपनीज कैसे बिकेंगी अगर वो आपको इमोशनली लस्टफुली कॉन्डम कॉन्डम्स कैसे बिकेंगे? कॉन्डम्स बिकेंगे कैसे अगर वो आपको लस्ट के बेसिस पे इमोशनली चार्ज ना करे तो? ये जितने भी टाइगर श्रॉफ नाम के लड़के हैं जो फेस वॉश की ऐड करते हैं, ये सब अपना थोपड़ा चमकाते हैं। क्यों? तुमको इमोशनली एक्साइट करने के लिए कि तुम ये फेस वॉश लगाओगे तो हमारी तरह सुंदर हो जाओगे, जबकि वो पता नहीं तीन तीन चार चार लाख के फेस वॉश यूज़ करते हैं जो तुमने कभी जीवन में नहीं देखे होंगे, लेकिन तुमको पकड़ा देंगे गार्नियर का ढाई सौ रुपये का जो नज़दीकी केमिस्ट की शॉप में मिलता है। इंश्योरेंस कंपनीज किस इमोशन का यूज करती है? डर का। जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी। मतलब अगर तुम नहीं रहे, अगर तुम मर गए तो भी हम तुम्हें पैसा देंगे, तुम्हारे घर वालों को पैसा देंगे। तो on the basis of fear वो भी अपनी मार्केटिंग करते हैं। इसीलिए मैंने कहा था कि ये पूरी की पूरी दुनिया, ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो है, पूरा का पूरा कैपिटलिज्म तुम्हारे इमोशंस को यूज कर रहा है अपने फायदे के लिए। ये होना ही पड़ेगा, क्योंकि इकोनॉमी कैसे ग्रो करेगी फिर? अगर तुम गार्नियर का फेस वॉश नहीं यूज करोगे, टाइगर श्रॉफ की एड देख करके, जॉन अब्राहम की एड देख करके, तो फिर पैसा कैसे जाएगा? फिर सरकार को टैक्स कैसे मिलेगा? फिर इकोनॉमी कैसे फ्लरिश करेगी? अगर तुम कॉन्डम नहीं खरीदोगे तो ड्यूरेक्स को, मैनफोर्स को कैसे पैसा मिलेगा? फिर इकोनॉमी कैसे ग्रो करेगी? सरकार को टैक्स कैसे मिलेगा? ऐसे ही दुनिया काम करती है, EMOTIONS के बेसिस पे दुनिया चल रही है। इस पूरी वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अब आने वाला है, how to deal with emotional fluctuations. ये जितने भी EMOTIONS के उछाल होते हैं जिसके बेसिस पे दुनिया तुम्हारा इस्तेमाल करती है, कैसे अपने आप को इस लेवल पे लेके आए कि आपको कोई पागल ना बना सके। उससे पहले एक चीज़ हमेशा याद रखना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे मैंने दो कैटेगरी बताई थी, दो तरीके के लोग होते हैं बेसिकली, जो लोग बहुत ज़्यादा इमोशनली हाइपर होते हैं, कुछ लोग इमोशनली बहुत ज़्यादा वीक होते हैं। दोनों ही सूरतों में दोनों ही लोग मरते हैं। ना ही इमोशनली हाइपर होना है, ना ही इमोशनली वीक होना है।
उसके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है, वो कितनी घबराई हुई है, वो जानबूझ के इंग्लिश में बात करने की कोशिश कर रही है क्योंकि उसको पता है जो स्टारबक्स वाला है या जो कैफ़े कॉफ़ी डे वाला है वो इंग्लिश में उससे बात कर रहा है, मैकडोनल्ड्स वाला इंग्लिश में बात कर रहा है, तो वो जानबूझ के ट्राई कर रही है बट उससे हो नहीं पा। समझ रहे हो बात को? मतलब तुम तुम यार तुम समझ पा रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? बहुत बारीक से बारीक चीज़ को ऑब्जर्व करो। ये यार ये आम आदमी के बस की बात नहीं है, ठीक है, ये आम आदमी के बस की बात नहीं है, ये सिर्फ उन्हीं लोगों के बस की बात है जो अपने आप को लाइफ में बहुत भयंकर लेवल पे बहुत आगे लेके जाना चाहते हैं। वो छोटी से छोटी चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं क्योंकि बड़े लेवल पे जाना है ना, इसलिए। तो ये भी एक तरह का इन्फॉर्मेशन है, ये भी एक तरह की नॉलेज है। इससे क्या पता चलेगा? इससे ये पता चलेगा, ये जो मैंने लड़की का एग्जाम्पल दिया है, कि इंसान अपने आप को सोसाइटी के अंदर फिट करवाना चाहता है, इसीलिए सोसाइटी के जैसा स्ट्रक्चर होता है वो अपने आप को वैसा बनाना चाहता है। बेशक वो लड़की उस जो ऑर्डर ले रहा है काउंटर पे उससे टू टाइम्स थ्री टाइम्स उसकी सैलरी हो, बट स्टिल क्योंकि उसकी इमेज के ऊपर आंच नहीं आनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग अच्छी अच्छी फैमिली से आए हैं। अगर वो इंग्लिश में वन मैकालुची की बर्गर विद एक्स्ट्रा चीज नहीं बोलेगी तो भैया उसकी बेइज्जती हो जाएगी। समझ रहे हो बात को? सोशली फिट होना है सर्कल के अंदर, सोसाइटी के अंदर, ये भी एक तरह की नॉलेज है। मैं इस नॉलेज पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ, मैं देख करके चीज़ों को समझना ज़्यादा पसंद करता हूँ, अपनी आंखों के सामने देख करके चीज़ों को समझना। अब इंटेलिजेंस कैसे ग्रो होगा? इंटेलिजेंस को ग्रो करने के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए, वो तुमने ले ली, उस इंफॉर्मेशन के ऊपर करना है एनालिसिस। ये है असली बात। इंफॉर्मेशन ले करके उसको पास ऑन करने का दम लोगों में है। ओ, मोदी जी ने ना ऐसा कर दिया, राहुल गांधी ने ऐसा कर दिया, अंबानी की शादी के अंदर ना ऐसा हुआ था, तेरे को पता वो एक लड़की बहुत वायरल हो रही है, पता है वो ऐसा। ये समझदार आदमी क्या करता है, उस इंफॉर्मेशन को लेता है, उस पर चिंतन करता है, उस पर एनालिसिस करता है, उस पर बैठ के सोचता है, कुछ देखा, कुछ पढ़ा, कुछ समझा, पॉटी आ गई एकदम से, पॉटी में बैठे बैठे सोच रहा है उस चीज़ के बारे में, नहा रहा है, नहाते नहाते उस चीज़ के बारे में सोच रहा है, विचार कर रहा है, खाना खाते खाते सोच रहा है उस चीज़ के बारे में कि यार ये देश में हो रहा है, क्यों हो रहा है। जो भी इंफॉर्मेशन तुम ले रहे हो, तुमने कोई किताब पढ़ी, तुमने किताब पढ़ी, वही पता है मैंने ना किताब पढ़ी, तेरे को पता है उसमें क्या लिखा है, उसमें ये लिखा है भाई कितनी सही चीज़ है, कितनी सेक्सी, कितनी फाड़ू। छोटे लेवल के, छोटी बुद्धि के और छोटी रहने दो तुम, कुछ नहीं हो सकता ऐसे लोगों का जो सिर्फ इंफॉर्मेशन लेकर के इंफॉर्मेशन पास करते रहते हैं। उनमें भी उनका, उसमें भी उनका कोई सेल्फिश मोटिव होता है कि हमारा हमारा नाम ऊपर हुआ भाई, हम तो नॉलेजेबल हैं, हम तो मतलब हमको तो काफी सारी चीजें पता है भाई। नॉलेज शेयर करना अच्छी बात है, पर जब तक आप अपना एनालिसिस ना कर लें, अच्छा बुरा, फायदे नुकसान जो भी कुछ है, तब जब आप समझदार होते हैं, जब आप इंटेलिजेंट होते हैं, जब आप बहुत ज़्यादा Emotionally Strong होते हैं, तब आप उन सारे इमोशंस को कैसे देखते हैं जो दुनिया यूज कर रही थी अभी आपको जिन इमोशंस के बेसिस पे। अब वही इमोशंस आपके लिए क्या बन जाते हैं। एक इंसान जो पहले पागल था, जो अपने इमोशंस के बेसिस पे चलता था, पूरी दुनिया इसको अपने इमोशंस के बेसिस पे नचाती थी, वही इंसान मेरी वीडियो देखने के बाद आप समझदार हो गया है, Emotionally Strong हो गया है। वही इंसान डर को अलर्टनेस की तरीके से देखता है। अब वो डर के बेसिस पे काम नहीं करता, अब वो अलर्ट हो जाता है कि यार अगर मैंने पढ़ाई नहीं करी तो ये सब चीज़ें हो सकती है, थोड़ा अलर्ट हो जाओ। डरना नहीं है, डर के बेसिस पे काम नहीं करना है, थोड़ा सा सचेत हो जाओ, टाइम वेस्ट कर रहे हो। लस्ट, लस्ट के बेसिस पे क्या होता है, हवस, रेप होते हैं। यही बंदा जब समझदार बन जाता है, बुद्धि का विकास हो जाता है, तो ये लस्ट को लव समझता है, प्यार समझता है, रिलेशनशिप में आता है, इंटीमेट होता है, सेक्स करता है, बच्चे पैदा करता है, शादी करता है, अपना जीवन आगे बढ़ाता है। लस्ट से लव में कन्वर्ट हो जाता है। एंगर, जब पूरी दुनिया इसको इसके गुस्से के बेसिस पे इससे काम करवा रही थी, अब ये समझदार हो गया है, अब ये मोटिवेशन की तरह लेता है। गुस्से में आकर के कोई ऐसा फैसला नहीं लेना जो मेरा जीवन बर्बाद कर दे। इसी गुस्से को चैनलाइज करके मोटिवेशन बना दिया, मुझे जीवन में कुछ तगड़ा काम करना है, मुझे गुस्सा नहीं करना, मुझे ऐसा भयंकर काम करना है, अपने लेवल पे करना है, अपने लिए करना है, अपनी फैमिली के लिए करना है, अपनी वाइफ के लिए, अपनी माँ के लिए करना है, अपने बच्चों के लिए करना है, अपने लिए करना है, मुझे कुछ अच्छा करना है। Now he is motivated. Misery, बहुत ज़्यादा दुख है इसने अपने जीवन में, वो लड़की का एग्जाम्पल याद है, लड़की ने अपने जीवन में कोई गलत फैसला ले लिया कॉलेज के अंदर या अपनी लाइफ में कोई गलत लड़का चुन लिया, दुखी है बहुत ज़्यादा। यही लड़की अब समझदार बन चुकी है, नॉलेजेबल बन चुकी है, इस लड़की के पास बोध है। अब ये उसी मिजरी को सिंपैथी की तरह लेगी, कोई बात नहीं, गलतियां हो जाती हैं, क्या हो गया, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि मैं दोबारा रिलेशनशिप में नहीं आऊँगी, लेकिन ये भी नहीं है कि मैं शो ऑफ करने के लिए रिलेशनशिप में आऊँगी, ठीक है, कोई बात नहीं, टेंशन मत ले, हो जाता है। सिंपैथी, दुख को सिंपैथी में कन्वर्ट करना है। अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा दुख है, आप अपने आप को किसी चीज़ से ब्लेम कर रहे हैं, आपसे कुछ गलतियां हो गई हैं, दुखी हो रहे हो उस चीज़ को लेकर, कोई बात नहीं यार। ग्रीड, लालच, इसने 5 लाख की गाड़ी खरीदी, मैं 10 लाख की खरीद के दिखाऊंगा, बाद में ईएमआई नहीं भर पा रहे, गाड़ी सीज हो गई, गाड़ी कंपनी उठा के ले गई। समझदार और इमोशनली इंटेलिजेंस बनने के बाद यह आदमी क्या करेगा, ग्रीड इसके लिए हो जाएगा एम्बिशन। 5 लाख <laughs> 50 करोड़ की गाड़ी खरीदूंगा, ये मेरा एम्बिशन है, इसके लिए हम तगड़ा बिजनेस करेंगे, 50 करोड़ का घर खरीदेंगे। अब ये लालच में नहीं है, ग्रीड में और एम्बिशन में फर्क होता है। Being greedy and being ambitious. जब आप लालची होते हैं तो दुनिया आपका फायदा उठा सकती है, बट जब आप एम्बिशियस होते हैं किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ता, बिकॉज आप अपने लिए एम्बिशियस हैं, आप जो करेंगे अपने लिए करेंगे। लेकिन अगर आप ग्रीडी हैं, अगर आप लालची हैं, तो दुनिया आपसे आप अपने फायदे के लिए आपसे काम करवाएगी, आपका लालच जान जाएगी। हैप्पीनेस, एकदम से कुछ ऐसा लाइफ में हो गया, मजा आ गया, ओए, 50,000 चाहिए तेरे को, ले तेरी माँ का, ले 50,000, तेरा भाई हूं मैं। उसने 50,000 रुपये कभी वापस ही नहीं करे।
बहुत ज़्यादा उत्तेजित होकर के, बहुत ज़्यादा खुशी में आकर के किसी को आपने ऐसा कुछ वादा कर दिया जो आप आगे जा कर के निभाओ ही ना पाओ। हैप्पीनेस कन्वर्टेड इनटू जॉय। समझदार आदमी जॉयफुल रहता है, समझदार होता है वो, शांत होता है, जॉयफुल रहता है, मस्ती में मगन होता है। उसको पता है कि खुशी में आकर के ज़्यादा किसी को फालतू वादे नहीं करने, जस्ट एक फ्लक्चुएशन है, इमोशंस का उछाल है, आएगा चला जाएगा। Happiness will be converted into joy. फिर मैंने बात करी थी, फिर मैंने बात करी थी जेलेसी की, जलन की। मुझसे ज़्यादा पैसा कमा रहा है, मुझसे ज़्यादा अच्छे कपड़े पहन रही है, मुझसे ज़्यादा सुंदर है, मुझसे ज़्यादा लड़के इसको देखते हैं, जलन है अंदर। Jealousy will be converted into, बताओ लगाओ दिमाग, चलो सारा मैं ही बता दूंगा, थोड़ा दिमाग लगाओ, चलो मैं बताता हूँ। Jealousy will be converted into acceptance. हाँ मेरी बहुत अच्छी बॉडी नहीं है, हाँ मैं बहुत सुंदर नहीं हूँ, हाँ मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है, बट हो जाएगा। ये सब होता है जब आप अपने बोध का विकास करते हैं। दो एस्पेक्ट्स हैं, knowledge एंड इंटेलिजेंस। एक लूप होल है अभी तक जो मैंने वीडियो में बताया है, ये जो लास्ट के दस पंद्रह बीस मिनट, इसमें एक लूप होल है। क्या कमी है सोचो, सोचा कोई बात नहीं यार, क्या हो गया। knowledge गेन करोगे, knowledge गेन करने के बाद इंटेलिजेंस भी बढ़ाना है, उसके लिए चिंतन करना पड़ेगा। चिंतन करने के लिए मन शांत होना चाहिए, लेकिन मन तो शांत ही नहीं है। जैसे मैंने पहले बताया, इंसान अपने मन को शांत करने के लिए ही तो इमोशंस के बेसिस पे फैसले ले रहा है। दुनिया उसके इमोशंस को यूज कर रही है क्योंकि वो मेंटली साइलेंट नहीं है, मन की शांति नहीं है उसके पास, इसलिए आदमी पागल है, भटक रहा है पूरी दुनिया में। knowledge गेन करने के बाद इंटेलिजेंस एक्वायर करने के लिए, समझदार बनने के लिए, इंटेलेक्चुअल बनने के लिए समय चाहिए। शांति से पूरे दिन भर में दस पंद्रह मिनट बैठो, मेडिटेशन करो, अपने मन को शांत रखने की कोशिश करो, साइलेंटली बैठो कहीं पे जाकर के दस पंद्रह मिनट के लिए। कोई ऐसे भागे नहीं जा रहे हो, छत पे बैठ जाओ, बालकनी में बैठ जाओ, अपने कमरे में बैठ जाओ, किसी भी एक छो-, छोटी से छोटी चीज़ के ऊपर एनालिसिस करो, पाँच मिनट दस मिनट। धीरे धीरे आपको इतना आनंद आएगा, तुम बोलोगे यार भाड़ में जाए फ़ोन, मैंने फ़ोन उठाकर फेंक दिया, मुझे नहीं चाहिए भाई ये। सुबह उठ करके क्या फ़ोन चलाना, एक कप चाय लो, कॉफ़ी लो, आराम से बैठो और सोचो, बस बस सोचो, मज़ा आएगा तुमको। तुमको लगेगा कि हाँ यार आज कुछ बढ़िया किया है, आज चिंतन किया है, कुछ ढंग की चीज़ों पे विचार किया है। थिंकर्स, फिलोसोफर्स, यही सब तो थे यार, और कौन थे? सोचते थे, विचारक, विचार करते थे। हम फोन चलाते रहते सारा दिन, लेवल सबके निकलेंगे, है ना। <laughs> तो सही में सबके लेवल निकलेंगे भाई, सबके लेवल निकलेंगे जो लोग शांति से नहीं बैठ रहे। इसीलिए शांति से बैठना है, विचार करना है, ध्यान करो। मैंने काफ़ी वीडियोस में मेडिटेशन के बारे में बताया, बेसिक मेडिटेशन, डीप ब्रीदिंग कर लो। ये था लूप होल। इंसान knowledge तो एक्वायर कर लेता है बहुत ज़्यादा, लेकिन थिंकिंग नहीं कर पाता है, सोच नहीं पाता, विचार नहीं कर पाता, क्योंकि विचार करने के लिए शांति चाहिए। अगर आप चाहते हैं कोई वीडियो टॉपिक रिकमेंड करना, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं वीडियो बना दूंगा। Thank you so much.